ओम शान्ती आज है 10 दिसम्बर 2020 की साकार मुरली पहले सुनते हैं मुरली की मुख्य पोइंट्स बाबा ने कहा तुम बच्चों के अंदर खुशी के ढोल बजने चाहिए यह हाए हाए होने के बाद फिर वहावाह होने है मनसा वाचा कर्मना पवित्र रहना है मनसा भी बड़ी अच्छी चाहिए इतने मेहनत करनी है जो पिछाडी में मनसा में कोई व्यर्थ ख्याल ना आए फिर बाबा ने कहा जो आज्याकारी वफादार सपूत बच्चे होते हैं बाप का प्यार भी उन पर जास्ती रहता है पाँच विकारों पर जीत ना पाने वाले इतने प्यारे लग ना सके तुम्हें ग्यान धन का दान जरूर करना चाहिए दानी महादानी कहते हैं न तुम पढ़ाई से ही राजाई पद पाते हो यह पढ़ाई भी है दान भी है इस ग्यान से तुम बच्चों को विश्व की बादशाही का कापारी नशा चड़ता है जो जास्ती सर्विस करेंगे उनको नशा जरूर चड़ेगा आगे कहा सर्विस करने वाले बच्चों को सर्विस बिगर पढ़ाने बिगर आराम नहीं आएगा प्रदर्शनी आदी में भले रात को बारह भी बच जाते हैं ठकावट होती है गला खराब हो जाता है तो भी खुशी में रहते हैं तुम अविनाशी सर्जन के बच्चे हो तो तुम्हारा धंदा ही है ग्यान इंजेक्शन लगाना सर्जन ही नबज देखेगा जो अपनी नबज को नहीं जानते तो दूसरे को फिर कैसे जानेंगे और लास्ट में बाबा ने कहा तुम सरव्यापी कहे कर हमारा तिरसकार करते आई हो हम फिर भी तुम्हारे उपर उपकार करते हैं अभी मैं तुम्हें जो सुनाता हूँ सिर्फ वह सुनो इन आखों से कुछ और देखो ही नहीं अपने शानती धाम सुख धाम को ही याद करत अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार, मीठे बच्चे, अविनाशी ज्यान रत्नों का दान ही महादान है इस दान से ही राजाई प्राप्त होती है इसलिए महादानी बनो प्रशन, जिन बच्चों को सर्विस का शोंक होगा उनकी मुख्य निशानिया क्या होंगी उत्तर, पहली निशानी उन्हें पुरानी दुनिया का वातावरण बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा दूसरी, उन्हें बहुतों की सेवा कर आप समान बनाने में ही खुशी होगी तीसरी, उन्हें पढ़ने और पढ़ाने में ही आराम आएगा चोथी, समझाते समझाते गला भी खराब हो जाए तो भी खुशी में रहेंगे पांचवी, उन्हें किसी की मिलकियत नहीं चाहिए वह किसी की प्रोपर्टी के पीछे अपना समय नहीं गवाएंगे चठी, उनकी रगें सब तरफ से तूटी हुई होगी और सात्वी निशानी वह बाप समान उदार चित होंगे उन्हें सेवा के सिवाए और कुछ भी मीठा नहीं लगेगा याद कर लेंगे सातों निशानी, पुरानी दुनिया का वातवरन अच्छा नहीं लगेगा बहुतों की सेवा कर आप समान बनाने में खुशी होगी पढ़ने पढ़ाने में ही आराम आएगा समझाते समझाते गला खराब हो जाए तो भी खुशी में रहेंगे उन्हें किसी की मिलकियत भी नहीं चाहिए उनकी रगे सब तरफ से तूटी हुई होगी बाप समान उदार चित होंगे उन्हें सेवा के सिवाए कुछ भी मीठा नहीं लगेगा और आज का गीत ओम नमोशिवाए ओम शान्ती रुहानी बाप जिसकी महिमा सुने वेह बैठ बच्चों को पाठ पढ़ाते हैं यह पाठशाला है ना तुम सब यहां पाठ पढ़ रहे हो टीचर से यह है सुप्रीम टीचर जिसको परमपिता भी कहा जाता है परमपिता रुहानी बाप को ही कहा जाता है लोकिक बाप को कभी परमपिता नहीं कहेंगे तुम कहेंगे अभी हम पारलोकिक बाप के पास बैठे हैं कोई बैठे हैं, कोई महमान बनाते हैं, तुम समझ से हो, हम बेहद के बाप के पास बैठे हैं वर्सा लेने के लिए तो अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए, मनुष्य तो बिचारे चिलाते रहते हैं, इस समय दुनिया में सब कहते हैं, दुनिया में शान्ती हो ये तो बिचारों को पता नहीं, शान्ती क्या वस्सू है, ग्यान का सागर, शान्ती का सागर, बाप ही शान्ती सापन करने वाला है, निराकारी दुनिया में तो शान्ती ही है, यहां चिलाते हैं कि दुनिया में शान्ती कैसे हो, अब नई दुनिया सत्युक में तो शान्ती थ जबकि एक धर्म था, नई दुनिया को कहते हैं Paradise, देवताओं की दुनिया, शास्रों में जहां तहां अशान्ती की बातें लिख दी हैं, दिखाते हैं दुआपर में कंस्था, फिर हिरने कश्यप को सत्युक में दिखाते हैं, तुरेता में रावन का हंगामा, सब जगहें खा दी हैं, मनुष्य बिचारे कितना घोर अंधियारे में हैं, पुकारते भी हैं बेहद के बाप को, जब गोड फादर आए, तब वही आकर शान्ती सापन करें, गोड को बिचारे जानती ही नहीं, शान्ती होती ही हैं नई दुनिया में, पुरानी दुनिया में होती नहीं नई दुनिया स्थापन करने वाला तो बाप ही है, उनको ही बुलाते हैं कि आकर पीस सापन करो, आरे समाजी भी गाते हैं, शान्ती देवा, बाप कहते हैं, पहले है पवित्रता, अभी तुम पवित्र बन रहे हो, वहाँ पवित्रता भी है, पीस भी है, हेल्थ वेल्थ सब ह कहां? नई दुनिया में. धन बिगर तो मनुष्य उदास हो जाते हैं. तुम यहां आते हो इन लक्ष्मिनारण जैसा धनवान बनने. यह विश्व के मालिक थे न? तुम आये हो विश्व का मालिक बनने. प्रन्तु वेह दिमाग सब का नंबरवार है. बाबा ने कहा था, जब प्रभात फेरी निकालते हो, तो साथ में लक्ष्मिनारण का चित्र जरूर उठाओ. ऐसी युक्ती रचो. अभी बच्चों की बुद्धी पारस बुद्धी बनने की है. इस समय अजुनतमो प्रधान से रजो तक आये हैं. अभी सतो, सतो प्रधान तक जाना है. वेह ताकत अभी नहीं है. याद में रहते नहीं है. योग बलकी बहुत कमी है. फट से सतो प्रधान नहीं बन सकते हैं. यह जो गायन है, सेकेंड में जीवनमुक्ती. वेह तो ठीक है, तुम ब्रहमन बने हो, तो जीवनमुक्त बन ही गए. फिर जीवनमुक्ती में भी सर्वत्तम, मध अध्यम कनिष्ट होते हैं, जो बाप का बनते हैं तो जीवन मुक्ती मिलती जरूर है, भल बाप का बन फिर बाप को छोड़ देते हैं, तो भी जीवन मुक्ती जरूर मिलेगी, स्वर्ग में जाडू लगाने वाला बन जाएंगे, स्वर्ग में तो जाएंगे, बाकी पद कम म बाप अविनाशी ग्यान देते हैं। उसका कभी विनाश नहीं होता है। बच्चों की अंदर में खुशी के ढोल बजने चाहिए। यह हाय हाय होने के बाद फिर वह वह होने है। तुम अभी इश्वरिय संतान हो फिर बनेंगे दैवी संतान। इस समय तुम्हारी यह जीवन हीरे तुल्य है। तुम भारत की सर्विसकर भारत को पीसफुल बनाते हो। वहाँ पवित्रता, सुख, शान्ती सब रहती है। यह जीवन तुम्हारा देवताओं से भी उच्च ह अभी तुम रच्ता बाप को और सृष्टी चक्र को जानते हो। कहते हैं यह त्योहार आदी जो भी हैं परमप्रा से चले आते हैं। परन्तु कब से यह कोई नहीं जानते। समझ से हैं जब से सृष्टी शुरू हुई, रावन को जलाना आदी भी परमप्रा से चलाता अब सत्युग में तो रावन होता नहीं, वहां कोई भी दुखी नहीं है, इसलिए गोड को भी याद नहीं करते, यहां सब गोड को याद करते रहते, समझ से हैं गोड ही विश्व में शान्ती करेंगे, इसलिए कहते हैं आकर रहम करो, हमको दुख से लिबरेट करो, बच्च तुमको पवित्र बनाकर साथ ले चलेंगे. जो पवित्र नहीं बनेंगे वे तो सजा खाएंगे. इसमें मनसा वाचा करमना पवित्र रहना है. मनसा भी बड़ी अच्छी चाहिए. इतनी मेहनत करनी हैं, जो पिछाडी में मनसा में कोई व्यर्थ ख्याल ना आए. एक बाप क सिवाई कोई भी याद ना आए। बाप समझाते हैं अभी मनसा तक तो आएंगे जब तक करमातीत अवस्था हो, हनुमान मिसल, अडोल बनो, उसमें ही तो बड़ी मेहनत चाहिए, जो आज्याकारी, वफादार, सपूत बच्चे होते हैं, बाप का प्यार भी उन पर जासी रह पांच विकारों पर जीत ना पाने वाले इतने प्यारे लग ना सके, तुम बच्चे जानते हो, हम कल्प कल्प बाप से यह वर्सा लेते हैं, तो कितना खुशी का पारा चड़ना चाहिए, यह भी जानते हो, सापना तो जरूर होनी है, यह पुरानी दुनिया कबर दाखिल होनी है जरूर, हम परिसान में जाने लिए कल्प पहले मिसल पुरुशार्थ करते रहते हैं, यह तो कबरिसान है ना, पुरानी दुनिया और नई दुनिया की समझानी सीड़ी में है, यह सीड़ी कितनी अच्छी है, तो भी मनुश्य समझ से नहीं है, यहां सागर के कंठे पर रहने वाले भी पूरा समझ से नहीं, तुम्हें ग्यान धन का दान तो जरूर करना चाहिए, धन दिये, धन ना खुटे, दानी महादानी कहते हैं ना, जो होस्पिटल धर्मशाला अदी बनाते हैं, उनको महादानी कहते हैं, उसका फल फिर दूसरे जनम में अल्पकाल क लिए मिलता है, समझो धर्मशाला बनाते हैं, तो दूसरे जनम में मकान का सुख मिलेगा, कोई बहुत बहुत धन दान करते हैं, तो राजा के घर में, वो साहुकार के घर में जनम लेते हैं, वे दान से बनते हैं, तुम पढ़ाई से राजाई पद पाते हो, पढ़ाई भी दान भी है यहां है direct भक्ति मार्ग में है indirect शुबाबा तुमको पढ़ाई से ऐसा बनाते है शुबाबा के पासों हैं ही अविनाशी ज्यान रत्न एक-एक रत्न लाखों रुपयों के है भक्ति के लिए ऐसे नहीं कहा जाता ज्यान इसको कहा जाता है शास्त्रों में भक्ती का ज्यान है भक्ती कैसे की जाए उसके लिए शिक्षा मिलती है तुम बच्चों को है ज्यान का कापारी नशा तुम्हें भक्ती के बाद ज्यान मिलता है ज्यान से विश्व की बादशाही का कापारी नशा चड़ता है जो जास्ती सर्विस करेंगे उन को नशा चड़ेगा प्रदर्शनी अत्वा म्यूजियम में भी अच्छा भाशन करने वालों को बुलाते हैं न वहां भी जरूर नंबर वार होंगे महारती घोडे सवार प्यादे होते हैं देलवाडा मंदिर में भी यादगार बना हुआ है तुम कहेंगे यह है चितन्य देल रिशी वह है हठ योग रिशी अभी तुम ग्यान ग्यानेश्वरी हो ग्यान सागर तुमको ग्यान देते हैं तुम अविनाशी सर्जन के बच्चे हो सर्जन ही नबज देखेगा जो अपनी नबज को ही नहीं जानते तो दूसरे को फिर कैसे जानेंगे तुम अविनाशी सर ग्यान अंजन सत्गुरू दिया अज्यान अंधेर विनाश यह ज्यान इंजेक्शन हैना, आत्मा को इंजेक्शन लगता हैना, यह महीमा भी अभी की है। सत्गुरू की ही महिमा है, गुरूं को भी ज्यान इंजेक्शन सत्गुरू ही देंगे, तुम अविनाशी सर्जन के बच्चे हूँ, तो तुम्हारा धंदा ही है ज्यान इंजेक्शन लगाना, डोक्टरों में भी कोई मास में लाख, कोई पांसो भी मुश्किल कमाएंगे, न अपील करते हैं, तो वे माफ भी कर देते हैं, तुम बच्चों को तो नशा रहना चाहिए, उदार चित होना चाहिए, इस भागिरत में बाप प्रवेश हुआ, तो इनको बाप ने उदार चित बनाया ना, खुद तो कुछ भी कर सकते हैं ना, वे इसमें आकर मालिक बन बै चलो यह सब भारत के कल्यान के लिए लगाना है, तुम धन लगाते हो भारत के ही कल्यान के लिए, कोई पूछे खर्चा कहां से लाते हो, बोलो हम अपने ही तनमंधन से सर्विस करते हैं, हम राज्य करेंगे तो पैसा भी हम लगाएंगे, हम अपना ही खर्चा करते हैं, हम श्रीमत पर राज्य सापन करते हैं जो ब्रह्मन बनेंगे वही खर्चा करेंगे शुद्र से ब्रह्मन बने फिर देवता बनना है बाबतों कहते हैं सब चित्र ऐसे ट्रांसलाइट के बनाओ जो मनुष्य को कशिश हो कोई को जट से तीर लग जाए कोई जादू के डर से आएंगे नहीं मनुष्य से देवता बनाना यह जादू है न भगवानू वाच मैं तुमको राज्योग सिखाता हूं हठी योगी कभी राज्योग सिखला न सके यह बातें अभी तुम समझ से हो तुम मंदिर लायक बन रहे हो इस समय यह सारी विश्व बेहद की लंका है सारे विश्व में रावन का राज्य है बाकी सत्युग त्रेता में यह रावन आदी हो कैसे सकते बाप कहते हैं अभी मैं जो सुनाता हूं वेह सुनो इन आखों से कुछ देखो नहीं यह पुरानी दुनिया ही विनाश होने है इसलिए हम अपने शान्ती धाम सुख धाम को ही याद करते हैं अभी तुम पुजारी से पुज्य बन रहे हो यह नमबर वन पुजारी थे नाराइन की बहुत पुजा करते थे अब फिर पुज्य नारायन बन रहे हैं, तुम भी पुरुशार्थ कर बन सकते हो, राजधानी तो चलती है न, जैसे किंग एड़वर्ड दी फॉस्ट, सेकिंड थर्ड चलता है, बाप कहते हैं, तुम सरव्यापी कहेकर हमारा तिरसकार करती आई हो, फिर भी हम तुम्हारा करता हूँ, यह खेल ही ऐसा वंडरफुल बना हुआ है, पुरुशार्थ जरूर करना है, कल्प पहले जो पुरुशार्थ किया है, वही ड्रामा नुसार करेंगे, जिस बच्चे को सर्विस का शोक रहता है, उसको रात दिन यही चिंतन चलता रहता है, तुम बच्चों को आप से रास्ता मिला है, तो तुम बच्चों को सर्विस बिगर और कुछ अच्छा नहीं लगता है, दुनिया विवातावरण अच्छा नहीं लगता है, सर्विस वालों को तो सर्विस बिगर आराम नहीं, टीचर को पढ़ाने में मज़ा आता है, अब तुम बने हो बहुत उच्च टीचर तुम्हारा धन्दा ही यह है जितना अच्छा टीचर बहुतों को आप समान बनाएंगे उनको इतना इजाफा मिलता है उनको पढ़ाने बिगर आराम नहीं आएगा प्रदर्शनी आदी में रात को बारे भी बज जाते हैं तो भी खुशी होती है थकाविट होती है गला खराब हो जाता है तो भी खुशी में रहते हैं इश्वरिये सर्विस है न यह बहुत उच्च सर्विस है उनको फिर कुछ भी मेठा नहीं लगता है कहेंगे हम यह मकान आदी लेकर भी क्या करेंगे हमको तो पढ़ाना है यही सर्विस करनी है मिलकित आदी में खिटपिट देखेंगे तो कहेंगे यह सोना ही किस काम का जो कान कटे सर्विस में तो बेड़ा पार होना है बाबा कहे देते हैं मकान भी भल उनके नाम पर हो, बीके को तो सर्विस करनी है, इस सर्विस में कोई बाहर का बंधन अच्छा नहीं लगता है, कोई की तो रग जाती है, कोई की रग तूटी हुई रहती है, बाबा कहते हैं मन मनाभव तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंग बहुत मदद मिल जाती है, इस सर्विस में तो लग जाना चाहिए, इसमें आमदनी है बहुत, मकान आदी की बात नहीं, मकान दे और बंधन डाले तो ऐसे लेंगे नहीं, जो सर्विस नहीं जानते, वह तो अपने काम के नहीं, टीचर आप समान बनाएंगे, नहीं बनते त बहुत जरूरत रहती है ना इसमें भी कन्याओं माताओं की जास्ती जरूरत रहती है बच्चे समझ से हैं बाप टीचर है बच्चे भी टीचर चाहिए ऐसे नहीं कि टीचर और कोई काम नहीं कर सकते हैं सब काम करना चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रती मात भिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्से रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को नमस्से नमस्से गुड मॉर्निंग धारना के लिए मुख्ये सार दिन रात सर्विस के चिंतन में रहना है और सब रगें तोड़ देनी है सर्विस के बिगर आराम नहीं सर्विस कर आपसमान बनाना है दूसरी पॉइंट बापसमान उदार चित बनना है सबकी नब्ज देख सेवा करनी है अपना तन, मन, धन भारत के कल्यान में लगाना है अचल अडोल बनने के लिए आज्याकारी वफदार बनना है वरदान अंतर मुक्ता की गुफा में रहने वाले देह से न्यारे देही भव परे हो जाते हो वातावरन के प्रभाव में नहीं आते जैसे गुफा के अंदर रहने से बाहर के वातावरन से परे हो जाते हैं ऐसे यह अंतर मुक्ता की गुफा भी सबसे न्यारा और बाप का प्यारा बना देती है और जो बाप का प्यारा है वह स्वत्य सबसे न्यारा हो जाता है स्लोगन साधना बीज है और साधन उसका विस्तार है विस्तार में साधना को चिपा नहीं देना अच्छा ओम शान्ती आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने उसके लिए उपर दिये गए बोक्स को टच करें